तो हे गाईस परेटर इस तरह मत्कु में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है तो यार लगभाग एक से डेड़ महिने पहले यहाँ पर फिर हम लोग घुमने के लिए आये थे लेकिन यह जो नदी का किनारा है इस छोर नहीं आये थे हम लोग जो यह दो भागों में विभाजित है नदी न तो उस छोर पर आये थे और आज हम लोग तीन दोस्त आये हैं यह देख सकते हो यह जो बैठा हुआ है इसका नाम है जै जै वर्मा यह जो भाई खड़े है मोबा किसिंग तो यार दोनों तरफ खुबसूरत नदी का किनारा और बीच में एक टापू बना हुआ है एक दूइब बना हुआ है जिसके वज़र से इसका नाम पड़ा है मतकू दूइब तो यार ये देख सकते हो इस दूइब के अंदर बहुंश सारे पेंड़ पौधे है अधिकांस यहाँ पर हरियाली दिखाई देती है चाहे वह गर्मी का मौसम हो ठंड का मौसम हो या बरसाद का मौसम हो हाला कि अभी तो बरसाद का मौसम है लेकिन हम लोग गर्मी में आये थे तब भी यहाँ पूरी तरह से हरा भरा था मौसम हो टौरी तरह से हरा आ आ आ आ आ आ तो यार अब हम लोग चल रहे हैं एनीकट पर एनीकट के पास से जाकर आपको नदी का नजारा दिखाने वाला हूँ यहां से सच में नदी का नजारा काफी ज़्यादा अमेजिंग लगता है तो आप भी बेक केमरे से नजारा देखिएगा अजारा दिखेगा तो यार यहाँ पर देड़ दो घंटे रूकने के बाद इंजॉय करने के बाद अब हम लोग वापीज घर के लिए निकर रहे हैं तो यार आज के ब्लॉग में सच में काफी जादा मज़ा आया I hope आप सबको भी मज़ा आई होगी तो यार इस वीडियो को लाइक करके अपने सभी दोस्तों में सेयर कर देना बाकी हम लोग मिलते हैं एक नई इंट्रेस्टिंग ब्लॉग में तब तक के लिए वाई वाई एंड टेक केर